हाय फ्रेंड्स, online preparation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये है आपका मैथ का, और देख लेते हैं, ले लेते हैं Important questions। और ये सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट जो है ऑलरेडी अवेलेबल है, डला हुआ है, यदि आपने वॉच नहीं किया तो वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इसमें पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है आ, कि बालक में ज्ञान के प्रति रुचि उत्पन्न की जा सकती है। बालक में ज्ञान के प्रति रुचि किससे उत्पन्न की जा सकती है, किस विधि से उत्पन्न की जा सकती है, ठीक है। शिक्षण विधि द्वारा, प्रेरणा द्वारा, अभिरुचि द्वारा या उपयुक्त में से किसी के द्वारा नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि बालक में ज्ञान के प्रति रुचि उत्पन्न की जा सकती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रेरणा के द्वारा। जब आप मोटिव करेंगे तब बालकों में रुचि उत्पन्न कर सकते हैं, ठीक है। किसी पाठ को पढ़ाने से पूर्व किसका ज्ञान प्राप्त कर लेना आवश्यक है? यदि आप किसी पाठ को पढ़ा रहे हैं तो उसके पूर्व किसका ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक है? संबंधित पाठ के उद्देश्य का, संबंधित पाठ के शिक्षण विधियों का, संबंधित पाठ की प्रश्न बैंक का या उपयुक्त में से किसी का नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा संबंधित पाठ के उद्देश्य का। भाई सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे ना कि एक उद्देश्य क्या है, पाठ का क्या उद्देश्य है, क्या मेन, क्या सार उसका निकल के आ रहा है, ये जान लेना हमें ज़रूरी है पढ़ाने के पहले। अच्छी पाठन पद्धति किस किस के सहयोग से चलती है? अच्छी पाठन पद्धति किस किस के सहयोग से चलती है? शिक्षक अभिभावक के, शिक्षक प्रधानाचार्य के, शिक्षक छात्र के, शिक्षक शिक्षण विधि के द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि शिक्षक छात्र के द्वारा अच्छी पाठन विधि चलती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। श्रेष्ठ पाठन पद्धति अनुकूल होती है। जो श्रेष्ठ पाठन पाठन पद्धति है वो किसके अनुकूल होती है? बाल मनोविज्ञान या फिर किशोर मनोविज्ञान, प्रजातांत्रिक स्वरूप या उपयुक्त में से किसी के अनुकूल नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाल मनोविज्ञान के अनुकूल होती है, ठीक है। चलिए हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस विधि में छात्रों को वाद विवाद का अवसर दिया जाता है? वाद विवाद का अवसर किस विधि में दिया जाता है? वार्तालाप विधि में, प्रश्नोत्तर विधि में, वाद विवाद विधि में, अवलोकन विधि में। तो सीधी सी बात है, वाद विवाद का अवसर जो है वो वाद विवाद विधि में दिया जाता है, ठीक है ना। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि किस विधि में छात्रों को वाद विवाद का अवसर दिया जाता है? ये तो हो गया है। शिक्षण ज्ञानेंद्रिय संबंधी सीखने की विधि है। जिस व्यक्ति को अपने चारों ओर के संसार का ज्ञान प्राप्त होता है, या कथन किसका है, ये किसने कहा है? तो यह याकम एवं सिम्पसन का कथन है, ठीक है ना। किसका है? याकम एवं सिम्पसन का कथन है। खेल एक ऐच्छिक आत्मनियंत्रित क्रिया है। खेल एक ऐच्छिक आत्मनियंत्रित क्रिया है। ये एक परिभाषा किसकी है या किसने दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टर्न ने दी है ये परिभाषा, ठीक है। परिभाषाएं एक दो ही पूछता है, वरना नहीं पूछता है।
अभिनय विधि का महत्व होता है, अभिनय विधि का क्या महत्व होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। बड़ी कक्षाओं है तो छोटी कक्षाओं है तो माध्यमिक कक्षाओं है तो या उच्चतर माध्यमिक कक्षाओं है तो अभिनय विधि का महत्व। तो देखिए अभिनय विधि का महत्व जो होता है वो छोटी कक्षाओं है तो बहुत जरूरी होता है, ठीक है ना, कि बच्चे जो होते हैं वो अनुकरण करते हैं, अभिनय करते हैं, नाटक के माध्यम से जल्दी सीखते हैं। चलिए हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपेक्षित अधिगम सफलता किसकी शिक्षण दक्षता पर निर्भर करती है? अपेक्षित अधिगम सफलता जो है, तो राइट आंसर शिक्षक, छात्र, अभिभावक या प्रधानाचार्य। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा शिक्षक। जो अपेक्षित अधिगम सफलता है वो शिक्षण की दक्ष, शिक्षक की दक्षता पर, यानी शिक्षक जितना अच्छा पढ़ाएगा, जितना ट्रेंड होगा, जितना कुशल होगा, बच्चे उतना अच्छा सीखेंगे। एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षण होना चाहिए। एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षण कैसा होना चाहिए? अध्यापक केंद्रित, बाल केंद्रित, पाठ्यक्रम केंद्रित या विषय वस्तु केंद्रित एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग। तो राइट आंसर हो जाएगा बाल केंद्रित होना चाहिए एनसीएफ के अनुसार शिक्षण, यानी किस तरह पढ़ाना चाहिए तो जो बालक के समझ में आ जाए उनको केंद्र बिंदु रख के पढ़ाना चाहिए। किस विधि के अंतर्गत पहले तथ्यों को एकत्रित किया जाता है? विश्लेषण विधि, संश्लेषण विधि, पाठ्य पुस्तक विधि या प्रयोग दर्शन विधि। किस विधि के अंतर्गत पहले बालकों को सॉरी तथ्यों को एकत्रित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संश्लेषण विधि के अंतर्गत पहले तथ्यों को क्या किया जाता है, एकत्रित किया जाता है, देन इसके बाद पढ़ाया जाता है। वह कौन सी विधि है जिसमें किसी वस्तु या तथ्य के घटकों को विभाजित किया जाता है? वस्तु या तथ्य के जो घटक होते हैं उनको विभाजित किया जाता है। व्याख्यान विधि, खोज विधि, विश्लेषण विधि उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्लेषण विधि। ठीक है, क्या हो जाएगा? विश्लेषण विधि होती है जिसमें वस्तु या तत्व के घटकों को विभाजित किया जाता है। कौन सा शिक्षण सूत्र नहीं है? शिक्षण सूत्र नहीं है। विशिष्ट से सामान्य, अभिक्रमित अनुदेशन, सरल से कठिन या ज्ञात से अज्ञात। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा अभिक्रमित अनुदेशन जो है ये शिक्षण सूत्र नहीं है। ज्ञात से अज्ञात, सरल से कठिन, विशिष्ट से सामान्य। ठीक है, तो देखिए शिक्षण सूत्र होता है विशिष्ट से समान हो गया, सरल से कठिन हो गया, ज्ञात से अज्ञात हो गया, फिर अनिश्चित से निश्चित भी होता है, अनिश्चित से निश्चित की ओर, ठीक है ना, मूर्त से अमूर्त की ओर भी होता है, ठीक है ना, शिक्षण विधि। मनोवैज्ञानिक से तार्किक की ओर भी होता है, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर होता है और प्रकृति का अनुसरण भी करता है, पूर्ण से अंश की ओर, ठीक है ना। ये सभी क्या है, शिक्षण विधि है, नौ शिक्षण विधि होते हैं। मैं एक वीडियो इसमें नेक्स्ट जो वीडियो होगा ये आपके शिक्षण विधि का ही होगा, तो मैं उसमें आपको बताऊंगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। गणित की किस संरचना के अंतर्गत हम योग एवं गुणा तथा सामान्यीकरण आदि संक्रियाओं का अध्ययन करते हैं? गणित की किस संरचना के अंतर्गत? तो देखिए बीजगणितीय संरचना, तल रूप संरचना, क्रमिक संरचना, इनमें से कोई नहीं। तो जो बीजगणितीय संरचना होती है इसके अंतर्गत हम क्या करते हैं, योग एवं गुणा करते हैं, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। बाल उद्यान शिक्षण विधि के प्रवर्तक हैं, जो बाल उद्यान शिक्षण विधि है उसके प्रवर्तक कौन है? डॉक्टर मोरिया मॉन्टेसरी, फ्रॉबेल, किलपैट्रिक या फिर डीवी। तो इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा फ्रॉबेल। फ्रॉबेल जो है वो किसके हैं? बाल उद्यान शिक्षण विधि, जिसे हम किंडरगार्टन विधि कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। मॉन्टेसरी जो स्कूल होती है विधि, उसके मॉन्टेसरी ही है, लेकिन बाल उद्यान शिक्षण विधि या फिर हम इसे कह सकते हैं किंडरगार्टन स्कूल। प्रयोजक, प्रयोजना प्रविधि के प्रवर्तक कौन है, यहाँ पे बताना है। प्रयोजना प्रविधि के प्रवर्तक H C Morrison, T H Green, Kilpatrick या हर्बर्ट स्पेंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी किलपैट्रिक हैं। खोज विधि के आविष्कारक कौन है? आर्मस्ट्रांग, विलियम वर्ड्सवर्थ, अरस्तु या प्लेटो। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, यानी आर्मस्ट्रांग जो है वो खोज विधि के आविष्कारक हैं, ठीक है। सभी क्वेश्चंस जो हैं वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। जो कार्य हम शिक्षा से स्वतंत्रता पूर्वक वातावरण में करें वही खेल है, यह परिभाषा किसने दी है? और ये परिभाषा जो है वेरी इंपॉर्टेंट हो सकती है। ग्लूक की है, स्टर्न की है, कुक की है, एस सी पार्कर की है, तो ग्लूक की है, ठीक है। न्यूनतम अधिगम स्तर में शब्द हैं कितने हैं? न्यूनतम अधिगम स्तर में चार, पाँच, तीन, दो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन। क्या हो जाएगा? तीन अधिगम न्यूनतम अधिगम स्तर में शब्द जो है वो कितने हैं? तीन हैं। शिक्षकों की कमी के कारण जब एक विद्यालय में कई कक्षाओं के शिक्षण कार्य संचालन की व्यवस्था एक साथ करनी पड़ती है तो वो क्या कहलाता है? ठीक है, जब शिक्षक कभी-कभी टीचर स्कूल में नहीं आते हैं, कम हो जाते हैं, तो बहुत सारे क्लास को एक साथ ही मर्ज कर दिया जाता है, तो वो क्या कहलाता है? एक, एक कक्षा शिक्षण, बहुकक्षा शिक्षण, न्यूनतम अधिगम स्तर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बहुकक्षा शिक्षण, यानी एक क्लास में ही बहुत सारी क्लासों को बिठा के एजुकेशन दिया जाता है जब टीचर कम होते हैं। व्यवहारिक गणित का भाग है, व्यवहारिक गणित का क्या भाग है? संख्याओं का हिसाब लगाना, जोड़ व घटा करना, समीकरणों को हल करना, बैंक संबंधी आवश्यक कार्य करना व्यवहारिक गणित का भाग है। तो राइट आंसर हो जाएगा ये बैंक संबंधी आवश्यक कार्य करना व्यवहारिक गणित का भाग है, ठीक है ना। शिक्षण प्रक्रिया का अंतिम चरण है, शिक्षण प्रक्रिया का अंतिम चरण क्या है? अधिगम, मूल्यांकन, अनुदेशनवाद, उद्देश्य। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? शिक्षण प्रक्रिया का अंतिम चरण क्या होता है? मूल्यांकन। मूल्यांकन के बाद कुछ भी नहीं होता है, मूल्यांकन किया और फिर इसके बाद बात, बात वहीं पे खत्म हो जाती है। गणित शिक्षा में अभ्यास कार्य देते समय ध्यान रखना चाहिए। यदि आप होमवर्क दे रहे हैं तो क्या ध्यान रखना चाहिए? उद्देश्य स्पष्टता, गति उपयुक्तता, पुनरावृत्ति का अंतराल या उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी उद्देश्य स्पष्टता, गति उपयुक्तता और पुनरावृत्ति का अंतराल, ये सभी जरूरी हैं गणित शिक्षण में जब आप क्या देते हैं, होमवर्क देते हैं बच्चे को। तो अंक गणित शिक्षण का उद्देश्य है, अंक गणित शिक्षण का क्या उद्देश्य है यहाँ पे बताना है।
दैनिक जीवन के कार्य हेतु, मजदूरी एवं व्यवसाय हेतु, व्यवहारिक उपयोग हेतु या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए अंक गणित की जरूरत हमें कहाँ पे होती है? उपरोक्त सभी में, दैनिक जीवन में भी होती है, मजदूरी व्यवसाय में भी और व्यवहारिक उपयोग में भी होती है। गणित शिक्षण की विधि है, गणित शिक्षण की कौन सी विधि है? आगमन विधि, निगमन विधि, प्रदर्शन विधि या उपरोक्त सभी। तो देखिए गणित शिक्षण की जो विधि है वो उपरोक्त सभी है, यानी कि निगमन विधि भी गणित शिक्षण की, आगमन विधि भी और प्रदर्शन विधि भी जो किसकी है? गणित शिक्षण की विधि है। आगमन विधि का महत्वपूर्ण घटक है, आगमन विधि का महत्वपूर्ण घटक कौन सा है? लक्ष्य, उदाहरण, तर्क एवं निर्णय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उदाहरण जो है वो किसका है? आगमन विधि का महत्वपूर्ण घटक है। उदाहरण लेके ही आगमन विधि में समझाया जाता है। पाठ्यक्रम में गणित शिक्षण का महत्व है, पाठ्यक्रम में गणित शिक्षण का महत्व कौन सा है? बौद्धिक, नैतिक, सांस्कृतिक या उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी नैतिक भी है, बौद्धिक भी है और सांस्कृतिक भी है। पाठ्यक्रम में गणित शिक्षण का प्राथमिक स्तर गणित शिक्षण का महत्व किस रूप में होता है? व्यवहारिक में, मानसिक में, भौतिक में, आध्यात्मिक में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ए, व्यवहारिक में। देखिए पाठ्यक्रम में गणित शिक्षण का महत्व भी यहाँ पे पूछा तो क्या होगा? नैतिक, बौद्धिक, सांस्कृतिक सब कुछ हो जाएगा, क्योंकि पाठ्यक्रम में पूछ रहा है, सिलेबस में पूछ रहा है गणित शिक्षण का महत्व, सभी चीजों का विकास होता है। लेकिन प्राथमिक स्तर में अब बात चल रही है कि प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण का महत्व किस रूप में है, तो फिर वो व्यवहारिक रूप में होता है। जनरली हम बच्चों को व्यवहारिक चीजें सिखाते हैं, उसमें व्यवहारिक चीजें सीखने वाली चीजें होती हैं। अज्ञात से ज्ञात की ओर शिक्षण सिद्धांत का पालन होता है। अज्ञात से ज्ञात की ओर प्रदर्शन विधि में, विश्लेषण विधि में, खेल विधि में या निगमन विधि में, किस विधि में अज्ञात से ज्ञात की ओर शिक्षण सिद्धांत का पालन होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा बी, विश्लेषण विधि में। ठीक है, गणित शिक्षण के शिक्षक की विशेषता है, गणित शिक्षक की क्या विशेषता है? गणित उपकरणों को प्रयोग करने की क्षमता, कक्षा संचालन की योग्यता, शिक्षण विधियों का ज्ञान या उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गणित शिक्षण की विशेषता के अंतर्गत उपरोक्त सभी हो जाएगा, यानी गणित उपकरणों को प्रयोग करने की क्षमता, कक्षा संचालन की योग्यता, शिक्षण विधियों का ज्ञान, ये सभी कुछ आ जाती हैं गणित शिक्षक की विशेषताओं के अंतर्गत। देखो, सुनो और समझो सिद्धांत पर आधारित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका है। प्रयोगशाला विधि, विश्लेषण विधि, प्रदर्शन विधि, संश्लेषण विधि। पहले देखो, सुनो और फिर समझो और फिर दिन करो। सिद्धांत किस पर आधारित है? तो ये सिद्धांत जो है प्रदर्शन विधि पर आधारित। प्रदर्शन में एक चीज तो किया जाता है, यानी पहले आप आ, टीचर करता है तो आप देखो, सुनो, समझो, इसके बाद आप खुद करो, क्योंकि आपको भी मौका दिया जाता है। दौड़ का मैदान से अभिप्राय है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। पाठ्यक्रम, शिक्षाक्रम, शिक्षाक्रम और पाठ्यक्रम उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए दौड़ का मैदान से अभिप्राय होता है पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम का मतलब होता है कुरिकुलम, सिलेबस जो होता है, कुरिकुलम का मतलब होता है जो लैटिन भाषा से लिया गया है, तो दौड़ का मैदान। ठीक है, बीज गणित शिक्षण की विधि है। बीज गणित शिक्षण की विधि कौन सी है? प्रदर्शन विधि, खेलकूद विधि, समीकरण विधि या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, समीकरण विधि जो है वो बीज गणित शिक्षण की विधि है। पहले उदाहरण बाद में नियम बताए जाने वाली विधि, वेरी इंपॉर्टेंट, सभी क्वेश्चन सब कंटिन्यू आएंगे आपके। पहले उदाहरण दिया जाता है और बाद में नियम बताए जाते हैं। कौन सी विधि? आगमन विधि, निगमन विधि, प्रोजेक्ट विधि या खेल विधि। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आगमन विधि। हमने पहले ही देखा था कि आगमन विधि में उदाहरण देकर समझाया जाता है, तो पहले उदाहरण दिया जाता है, बाद में नियम बताए जाते हैं। बस इतना याद रखिए, उदाहरण याद रखिए। आगमन विधि में कोई भी क्वेश्चन आता है यदि कि पहले उदाहरण तो फिर वो आगमन विधि हो जाएगा, ठीक है ना। या फिर उदाहरण यदि आता है कि पहले नियम फिर उदाहरण, तो फिर वो निगमन विधि हो जाएगा। गणित शिक्षण के नियम व निष्कर्ष होते हैं। गणित शिक्षण के नियम व निष्कर्ष होते हैं वस्तुनिष्ठ, सार्वभौमिक या दोनों या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए गणित नियम के निष्कर्ष जो और नियम और निष्कर्ष होते हैं वो ए एंड बी यानी वस्तुनिष्ठ और सार्वभौमिक दोनों होते हैं, ठीक है ना, ये और ये। गणित शिक्षण में अबेकस का प्रयोग होता है। गणित शिक्षण में अबेकस का प्रयोग किस लिए होता है? गिनती सिखाने में, बोलना सिखाने में, लिखना सिखाने में या हस्तलेख सिखाने में। वेरी इजी, वेरी इंपॉर्टेंट। तो गिनती सिखाने में किसका प्रयोग होता है? अबेकस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। चौकोर सा होता है, लकड़ी का बना हुआ, उसमें तांते धागे लगे होते हैं, उसमें क्या होते हैं, बहुत सारी मोतियां कुछ ऐसे डा-, वो डाले जाते हैं, इससे बच्चे काउंटिंग करते हैं। संश्लेषण विधि के ठीक विपरीत विधि है आगमन विधि, निगमन विधि, तर्क विधि, विश्लेषण विधि। Very important, very easy questions. तो संश्लेषण विधि की ठीक विपरीत विधि क्या है? विश्लेषण विधि, और आगमन विधि की ठीक विपरीत है निगमन विधि, ठीक है। रेखा गणित शिक्षण की विधि है। रेखा गणित शिक्षण की विधि कौन सी है? सूत्र आधारित, खेलकूद, अभ्यास या प्रदर्शन। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा प्रदर्शन, ठीक है। रेखा गणित शिक्षण की विधि जो होती है क्या होती है? प्रदर्शन होती है। ओके, चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेती हूँ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ज्यामिति का संबंध है, किससे संबंध है? मापन से, मूल्यांकन से, अधिगम से या सांख्य विधि से ज्यामिति का संबंध। तो देखिए ज्यामिति का जो संबंध है वो मापन से होता है। जनरली ज्यामिति में हम क्या करते हैं, माप वाला ही तो काम करते हैं, ठीक है ना। तो माप वाला काम ज्यामिति में होता है। गणित की संरचना एवं प्रकृति की विशेषता है। गणित की संरचना एवं प्रकृति की विशेषता क्या है? आक्रमबद्धता, असांकेतिक भाषा, रसहीन विषय या मूर्त विषय। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा गणित की संरचना प्रकृति की जो विशेषता है वो है आपका मूर्त विषय। गणित क्या है? ये मूर्त विषय होते हैं, इसको मूर्त की ओर ले जाया होता है, ले जाना होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम और देख लेते हैं, कुछ ले लेते हैं। तर्क आधारित विधि है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस हैं। तो तर्क आधारित विधि कौन सी है? संश्लेषण विधि है, खोज विधि है, व्याख्यान विधि है या आगमन विधि है? तो देखिए तर्क आधारित जो विधि है वो संश्लेषण विधि है, इसमें तर्क वितर्क दिए जाते हैं। वृत्त की परिधि का सूत्र ज्ञात करने में प्रयुक्त होने वाली विधि कौन सी है? इकाई विधि, आगमन विधि, संश्लेषण विधि या निगमन विधि। वृत्त की परिधि का सूत्र ज्ञात करने में जहाँ पाई का मान रखा जाता है और व्यास का आधा, तो वृत्त की परिधि का सूत्र मान करने में आगमन विधि का प्रयोग किया जाता है। किस विधि का प्रयोग किया जाता है? आगमन विधि का प्रयोग किया जाता है। गणित शिक्षण में छात्रों की रुचि पैदा करने के लिए, गणित शिक्षण में छात्रों की रुचि पैदा करने के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? अतिरिक्त कक्षाओं की व्यवस्था, कालांशों में वृद्धि, खेल विधि द्वारा शिक्षण या अधिक पुस्तकें खरीदना। गणित शिक्षण में छात्रों की रुचि पैदा करने के लिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी खेल विधि द्वारा शिक्षण, ठीक है ना, ताकि बच्चे इंटरेस्ट लें। गणित शिक्षण में सहायक सामग्री का उद्देश्य नहीं है। गणित शिक्षण में सहायक सामग्री का उद्देश्य नहीं है, क्या नहीं है? शिक्षण को रुचि कर बनाना, विशिष्ट बालकों के शिक्षण में सहायक, अध्यापक को आकर्षक बनाने हेतु या फिर भाषा ज्ञान में वृद्धि। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी गणित शिक्षण में सहायक सामग्री का उद्देश्य नहीं होता है कि भाषा ज्ञान में वृद्धि बनाई जाए, बल्कि शिक्षण को रुचिकर बनाना, विशिष्ट बालकों के शिक्षण में सहायक होना, अध्यापन को आकर्षक बनाने हेतु ही सहायक सामग्री का उपयोग किया जाता है। दृश्य श्रव्य सामग्री है। दृश्य श्रव्य सामग्री क्या है? श्यामपट्ट, रेडियो, टीवी या फिर चार्ट। वेरी इंपॉर्टेंट और इजी क्वेश्चन है ये। तो राइट आंसर हो जाएगा दृश्य शब्द, यानी दृश्य यानी देखना, श्रव्य यानी सुनना, यानी जहाँ पे दोनों काम हो रहे हों तो वो क्या है? टीवी। श्यामपट्ट जो है दृश्य है, रेडियो जो है श्रव्य है, चार्ट जो है ये दृश्य है, ठीक है। लेकिन टीवी में देखा और सुना दोनों जाता है, तो ये क्या हो जाएगी? दृश्य श्रव्य सामग्री हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जो हमने पार्ट टू लिया आपके गणित के आपके गणित शिक्षा शास्त्र से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा, इसमें हमको आपके लिए शिक्षा शास्त्र के सूत्र लेके आएंगे कौन कौन से होते हैं। तो इस वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं। पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे रहेगी, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। और साथ में लास्ट में हमने इसमें आंसर भी दिया है, ये जो इसका पार्ट वन है एंड पार्ट टू जो है, इन दोनों का आंसर इसमें दिया है। तो पार्ट वन से पीडीएफ ले लीजिएगा और पार्ट टू का पीडीएफ यही है। वन से लेके एट्टी नाइन क्वेश्चन है जो हमने आपको दिए हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपना आप पढ़ लीजिए, हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छे आपके मार्क्स आ जाएंगे गणित शिक्षा शास्त्र। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।